दोस्तों आज मैंने बताया है कि आपकी गाड़ी का इंसुरंस अनलाइन पे कैसे डाउनलोड कर पाओगे अगर आपकी गाड़ी का इंसुरंस आपने नेशनल इंसुरंस कंपानी के अंडर किया है तो आप easily इसको online पे original insurance को download कर पाओगा ये facility national insurance company प्रोबाइड किया है otherwise आपकी insurance पे आपकी mobile number अपडेट नहीं है email address अपडेट नहीं है तो इसके लिए आपको क्या क्या करना पड़ेगा जो आज मैंने आपको इस वीडियो पे बताया है तो फ्रेंट्स मैं हूँ दिलिप और आप देख रहे हैं डिबी मुल्टिटे अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्क्राइब नहीं किया है तो प्लिज सब्क्राइब बटन पे क्लिक करके सब्क्राइब कर दीजिए तो फ्रेंट्स डरी ना करते हुए चलिए दखते हैं कि कैसे नेशनल इंसुरांस पोटल पे आपकी गाड़ी का इंसुरांस डाउनलोड करते हैं तो दोस्तों अगर आपकी गाड़ी का इंसुरांस नेशनल इंसुरांस कमपानी के अंडर है तो आपको पहले nationalinsurance.nic.co.in portal पर आना होगा ये portal अपन करने के बाद आपको उपर से बहुत सारा option दिखाए देगा एक option है वाप्टोस, देन प्रोड़ाउक्ट्स, पुईक रेनवाल, customer login इसी customer login पे आपको अगर mouse पॉंट रोखोगे तो आपको एक login बटन दिखाए देगा एक update contact details दिखाए देगा इस वक्त आपको update contact details पे click करना होगा click करने के बाद आपका policy number इधर enter करना होगा policy number enter करने के बाद आपको इधर capture देना पढ़ेगा capture Beaumक क्लीक करना के बाद पक्लीक करना होगा उसके बाद last name, उसके बाद pin code, यह सारा का details अपकी policy जिस नाम पर है इधर वो ही correct देना पड़ेगा, मेरा policy जिस नाम पर है मैं enter कर लेता हूँ, उसके बाद last name, उसके बाद अपने area का pin code, pin code देने के बाद submit button पे click करना होगा, click करने के बाद इधर दिखाए दे जाए आपके policy किस के नाम पर है और आपको verify करना पड़ेगा, verify करने के लिए आपको mobile number, email id, mobile number and email id, इसी तिनों से किसी एक को select करके verify कर सकते हैं, इस वक्त मैंने में mobile number select कर लाता हूँ, mobile number, enter the new contact details, you would like to update your policy schedule, अगर आप mobile number update करवाना चाहते हो, तो only mobile number पे select करके, इधर अपना mobile number एंटर करके, आप update कर सकते हो, और प्रहरी किए आप बोथ mobile number and email id को update करवाना चाहते हो, तो mobile number and email id दोनों को update करना होगा, update करने के लिए इधर mobile number देना होगा, इधर email address देना होगा, इस वक्त मैंने mobile number and email id दोनों को select करता हो, किस वक्त मेरा मॉबाइल नाबर एंडर कर लेता हूं ? मॉबाइल नाबर एंडर करने के अपना email राडी भी देना होगा आपको वह एक option पूछा दा रहे ? अभी yes करना होगा ईस करने के बाद generate और ौटीपी पर क्लिक करना होगा आपकी एक आपकी मोबाइल नाबर पर एक OTP जाएगा और आपकी इमेल आड्रेस पर एक OTP जाएगा वो ही दोनों को इधर एंटर करना होगा यह दोनों OTP एंटर करने के बाद भालीडेट बटन पर क्लिक करें भालीडेट हो गया मेरा वेरिफाइड डीटेल्स अभी क्या कर करना होगा प्रेंट बटन पर क्लिक करना होगा प्रेंट बटन पर क्लिक करने के बाद स्टार्ट डाउन्डोड बटन पर क्लिक करें इसको ओपन करें यह देखें थांक्यू यूर पॉलीशी होल्डर प्लीज फाइंड बिलो दो डीटेल्स अफडेट इन वर पॉलीशी ड करना पड़ेगा तो आपको फिर से Home button पर आना होगा यह पससे अपनों और आपको Customer login के अड़र एक login का option है वही पर click करना इधर आपना customer ID देखे आप login कर सकते हैं अगर आप फास्टा मीज़र हो तो आप register here policy order पे क्लिक करना होगा इसके बाद आपकी customer ID इधर देना होगा customer ID देने के बाद submit बटन पे क्लिक करें submit बटन पे क्लिक करने के बाद यह देखे जो आपने update के थे आपकी policy पर email address और mobile नंबर यह दोनों दिखाई दे रहा है अभी क्या करना होगा generate OTP क्लिक करना होगा आपकी mobile नंबर पे खिर से OTP जाएगा वही OTP इधर एंटर करना होगा OTP एंटर करने के बाद validate बटन पर क्लिक करना होगा इधर आपको दोनों password चूज करना होगा यह मैंने दोनों password दे दिया अभ इसके बाद अपना password एंटर करी उसके बाद login बटन पर क्लिक करने के बाद आपको वही पलीची को अगर आप रिन्यू करवाना चाहते हो पर क्लिक करना होगा अभी हम वही C policy को डाउनलोड करेंगे तो इसलिए भी पलीची से इलड़ करेंगे उसके बाद आपने पलीची क के अंदर अपलाई किये थे उसी डटट सिलेक्ट करना होगा में 4 अपरेल ले लेता हूं और एन्ड 7 अपरेल पर ले लेता हूं यानि कि मेरा चार त् tääरीक से 7 तारीक के अंदर मैंने पॉलिशी का अपलाई किया था उसके इसके बाद Select Policy Status पर Policy Issue पर क्लिक करें उसके बाद Search बटन पर क्लिक करें यह देखें अभी दिखाई दे रहा है मेरा Customer ID गदिछ JUL-D, policy किस के नाम पर है, policy नमबर ये details दिखाई रहा है इसको अभी policy PDF पर डाउनलोड & policy 편 आ रहा है इसको अब PDF पर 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 डाउनलोड करताऊजी ये देखे मेरा insurance डाउनलोड हो गया इसको मैं ऑकप्ण कर लता हूं ये देखे ये पूरा का पूरा औरिजिनाली डाउनलोड हो गया है इसपे सब अप GSD वगरा अपकी इंसरांस पे जो है सब डाउनलोड हो गया ये देखे मेरा इंसरांस पॉलिशी का GSD है ये पॉलिशी का डिटेल्स इधर मिल गया अदर्वाइज अगा आपकी रिशीप्ट डाउनलोड करवाना चाहते हो तो रिसीट पे डाउनलोड करना होगा यह देखे मेरा रिसीट डाउनलोड हो गया मेरा मोनी रिसीट डाउनलोड हो गया और आपकी प्रोपोचल भी इधर डाउनलोड आप कर पाऊगे फोक बहुत जल्दी बो अप्शन आ रहा है इसी तरह आप प्रोपोचल फर्म को भी डा कीजे. Thank you.